दोस्तों, बरसात का मौसम चल रहा है और आपने अभी तक इस रेसिपी को नहीं बनाया है तो आज हम लोग देखते हैं कि बहुत ही आसान और सिंपल तरीके से किस प्रकार हमें बनाना चाहिए। बरसात के मौसम में हर किसी के घर में तो ये रेसिपी बनती ही बनती है, लेकिन दोस्तों अगर आपने अभी तक नहीं बनाया है तो इस रेसिपी को देखने से पहले आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और पसंद आए तो अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो चलिए हम लोग बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से बनने वाली इस रेसिपी को देखते हैं, जो कि बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आती है। तो यहाँ हमने सबसे पहले मकई के कर लिए हैं दाने। मकई अभी हमें भुट्टे जो होते हैं ना बहुत सॉफ्ट होते हैं, उसके आराम से हमें मार्केट में मिल जाते हैं। उसमें डालने के लिए हमने हरी मिर्ची, अदरक और लहसुन, बस इन्हीं को हमें इकट्ठा कर लेना है एक प्लेट में और मिक्सर के जार में इसका स्मूथ पेस्ट बनाकर कर लेना है तैयार। पेस्ट तैयार करने के बाद में इसमें हमें और बहुत ही चटपटा बनाने के लिए कुछ चीज़ें और मिक्स करना होगा। जैसे कि हमने यहाँ लंबे बड़े आकार में जो हमारा प्याज होता है उसे काट लिया है और हमने इसमें डाल दिया है हरा धनिया और कड़ी पत्ता, हल्दी पाउडर और अपना नमक अपने स्वाद के अनुसार, साथ में जीरा, और बस इन्हीं को हमें कर लेना है अच्छे से मिक्स। और मिक्स करने के बाद में अब हम लोग चलेंगे सीधे गैस के पास में। गैस पे हमने कढ़ाई पहले ही रख दिया है, मतलब तेल गरम करने के लिए। तो तेल गरम हमारा हो रहा है, तब तक हमें इसमें और कुछ एक्स्ट्रा मिलाना है उसे भी देख लेते हैं। तो थोड़ा मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद में आधा कटोरी हमें मिलाना है इसमें चावल का आटा। जी हाँ दोस्तों, चावल का आटा। आपने बेसन डालकर तो ज़रूर बनाया है, लेकिन एक बार चावल का आटा डालकर बनाकर देखिए, इतने अच्छे पकोड़े बनते हैं कि आपने इसके पहले कभी न बनाए होंगे और ना ही खाए होंगे। और एकदम गर्मा गर्म जब हम लोग खाते हैं ना इस पकौड़ों को बरसात के मौसम में, तो वह क्या मज़ा आ जाती है। तो बस इस तरीके से हमें छोटे बड़े जिस भी आकार में बनाना है बनाकर तैयार कर लीजिए। और एकदम हमें कम आंच पे ही आ, मतलब पकौड़ों को भूनना है, क्योंकि क्या होता है कि अगर हम तेज़ आंच पे करेंगे ना तो ये जल्दी लाल तो हो जाते हैं लेकिन अंदर से कच्चे रहते हैं, इसलिए कम आंच पे ही हमें इसे बनाकर तैयार कर लेना है। तो देखिए बहुत ही आसान और सिंपल तरीका मैंने आज आप लोगों आप लोगों को बताया है मकई के पकोड़े बनाने का। तो ये देखिए हमारे सारे पकोड़े बनकर यहाँ हो गए हैं तैयार और बहुत ही टेस्टी तो दिख ही रहे हैं, लेकिन खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी लगने वाले हैं। बस इसके साथ में हमने थोड़ा दो मिर्ची फ्राई कर लिया है। और मिर्ची अगर आपको खाना पसंद नहीं है, अगर तेज़ लगता है तो हम आराम से इसके साथ मतलब टमाटो केचप के साथ में खा सकते हैं। तो देखिए मतलब चटपटे से अगर खाना है तो कुछ इस तरीके से आप डेली बनाकर तो नहीं खा सकते हैं, लेकिन हाँ कभी कभार बरसात के मौसम में खाने का मज़ा कुछ और ही होता है। तो दोस्तों आज की रेसिपी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि चावल का आटे का जो स्वाद है ना वो एकदम कुरकुरा सा लगता है। तो चलिए मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ में। रेसिपी पसंद आई हो तो कमेंट करना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ में। Thank you, bye bye.